नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
हेमंत सोरेन की जगह झारखंड की सीएम बन सकती है kalpna Soren. Cm Hemant सोरेन के खिलाफ प्रवर्तन निदेशालय ईडी की कार्रवाई की आशंका के बीच झारखंड की झामुमो कांग्रेस राजद गठबंधन सरकार ने वैकल्पिक रास्ते की तलाश शुरू कर दी है। जमीन घोटाला मामले में ईडी ने झारखंड के मुख्यमंत्री सह झारखंड मुक्ति मोर्चा के कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन को पूछताछ के लिए छह बार समन जारी किया, लेकिन हेमंत सोरेन ईडी के क्षेत्रीय कार्यालय में पूछताछ के लिए हाजिर नहीं हुए। इसके बाद सातवां समन जारी करते हुए 29 दिसंबर को मुख्यमंत्री से कहा गया है कि केंद्रीय एजेंसी को उनसे पूछताछ करना है, वह बताए कि कब और कहां उपलब्ध रहेंगे। बता दें, ईडी ने उन्हें दो दिन का वक्त दिया था। वक्त बीत जाने के बाद भी हेमंत सोरेन की ओर से ईडी को कोई जवाब नहीं दिया गया। अब इस बीच गिरिडीह जिले के गांडे विधानसभा से निर्वाचित विधायक डॉक्टर सरफराज अहमद ने विधानसभा की सदस्यता से इस्तीफा दे दिया है। झारखंड विधानसभा सचिवालय ने सोमवार को इसकी अधिसूचना भी जारी कर दी। इसके बाद से ही चर्चा है कि ईडी की किसी भी संभावित कार्रवाई के लिए हेमंत सोरेन तैयार हैं। साथ ही सरकार वैकल्पिक रास्ता भी तलाश रही है। अंदर खाने से सूत्र बता रहे हैं कि हेमंत सोरेन की जगह उनकी पत्नी kalpna Soren को मुख्यमंत्री पद की शपथ दिलाई जा सकती है। उनको गांडे से उपचुनाव लड़ाया जा सकता है, इसलिए गांडे विधानसभा सीट से डॉक्टर सरफराज अहमद का इस्तीफा हुआ है। 2024 में होगी सैंतालीस हजार नियुक्तियाँ, ग्यारहवीं जेपीएससी शुरू होने की संभावना। वर्ष 2024 के जून तक प्रथम चरण में सैंतालीस हजार युवाओं को नियुक्ति पत्र मिल जाने की संभावना है। वहीं जून के बाद दूसरे चरण में लगभग चौबीस हजार से अधिक पदों के लिए नियुक्ति प्रक्रिया शुरू हो सकती है। इस वर्ष सत्तर हजार से अधिक युवाओं को सरकारी नौकरी मिल सकती है। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग की ओर से फिलहाल तैंतालीस हजार छह सौ तीन पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया चल रही है, जबकि झारखंड लोक सेवा आयोग में एक हजार से अधिक पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया चल रही है। बता दें, सत्ताईस सौ चौवन पदों पर जल्द ही नियुक्ति प्रक्रिया शुरू होने की संभावना है। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग की ओर से चल रही नियुक्ति प्रक्रिया में कुछ पदों के लिए परीक्षा हो चुकी है, वहीं कुछ का आवेदन जमा हो चुका है। यह सभी नियुक्ति जून तक पूरी हो जाने की संभावना है। तैंतालीस हजार छह सौ तीन में से आधी से अधिक नियुक्ति स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग की है। खरसावां गोलीकांड के शहीदों की कराई जाएगी पहचान, सीएम हेमंत। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सोमवार को खरसावां के शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित की। उन्होंने जनसभा को संबोधित करते हुए कहा है कि खरसावां के शहीद स्थल को आदिवासियों का प्रेरणा स्थल बनाएंगे। हमारे पूर्वजों ने अपने प्राणों का बलिदान देकर इस स्थल को प्रेरणा स्थल बनाया है। हमारी सरकार ने हमेशा शहीदों को सम्मान दिया है।
खरसावां गोलीकांड के शहीदों की पहचान कराने का प्रयास किया जाएगा ताकि शहीदों के आश्रितों को भी सम्मान मिल सके। उन्होंने कहा है कि जल्द ही शहीद स्थल के पास के क्षेत्र में सात करोड़ रुपए से विकास कार्य होंगे। आगे और भी योजना बनाई जाएगी। सीएम ने मंच से विपक्षी दलों पर निशाना साधने के साथ साथ अपनी सरकार की उपलब्धियों को भी जनता के समक्ष रखा है। गांडे से जेएमएम विधायक सरफराज अहमद ने दिया इस्तीफा। गांडे से जेएमएम विधायक डॉक्टर सरफराज अहमद ने पद से इस्तीफा दे दिया है। बताया जा रहा है कि पार्टी से नाराज होकर उन्होंने यह फैसला लिया है। 31 दिसंबर 2023 को विधानसभा अध्यक्ष ने विधायक का इस्तीफा स्वीकार कर लिया है। इस संबंध में Jharkhand विधानसभा सचिवालय की ओर से एक अधिसूचना भी जारी कर दी गई है। बता दें कि लंबे समय से राजनीतिक गलियारों में विधायक सरफराज अहमद के इस्तीफा देने की चर्चा चल रही थी। अब सचिवालय की ओर से जारी की गई इस अधिसूचना ने इन चर्चाओं पर मुहर लगा दी है। ड्राइवरों की राष्ट्रव्यापी हड़ताल से सड़कों पर पसरा सन्नाटा। हिट एंड रन के नए कानून के खिलाफ तीन दिवसीय राष्ट्रव्यापी हड़ताल का असर कोडरमा में दिखा। वाहन चालकों ने सोमवार को नए साल की शुरुआत हड़ताल से की तो सड़कों पर सन्नाटा पसरा दिखा। जहां एक ओर नए साल के जश्न में पूरा जिला डूबा रहा, वहीं वाहन चालकों की हड़ताल से यात्रियों की परेशानी भी बढ़ी दिखी। सड़कों पर पूरी तरह सन्नाटा पसरा रहा। सोमवार को जिले से राज्य के विभिन्न जिलों एवं बिहार के अलग अलग जिलों के लिए खुलने वाली यात्री बसें नहीं खुली। यही नहीं, टेंपो छोटे छोटे बड़े सवारी वाहन भी नहीं चले। इससे विभिन्न ट्रेनों से कोडरमा स्टेशन पर पहुंचे यात्रियों को अपने गंतव्य तक पहुंचने में परेशानी का सामना करना पड़ा। नए साल के पहले हफ्ते में Jharkhand में हो सकती है बड़ी सियासी उथल पुथल। नौ वर्ष का पहला दिन Jharkhand की राजनीति में उथल पुथल का संकेत दे गया है। ईडी के समन के मद्देनजर सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने भीतर खाने पुख्ता तैयारी की है। सहयोगी दल कांग्रेस पार्टी और राजद को भी बदलाव की इस संभावित प्रक्रिया में विश्वास में लिया जा रहा है। एक महत्वपूर्ण राजनीतिक घटनाक्रम में गांडे से झामुमो के विधायक सरफराज अहमद ने इस्तीफा दे दिया। उनका इस्तीफा विधानसभा अध्यक्ष ने स्वीकार कर लिया है। कयास लगाया जा रहा है कि इस सीट से मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पत्नी kalpna Soren विधानसभा का चुनाव लड़ सकती है। राज्य में विधानसभा चुनाव होने में अभी एक वर्ष शेष है। बताया जा रहा है कि विपरीत परिस्थिति आने पर हेमंत सोरेन सत्ता अपनी पत्नी kalpna Soren को सौंपने की तैयारी कर रहे हैं। सरफराज अहमद का इस्तीफा भी उसी प्रक्रिया का एक अहम हिस्सा है। हजारीबाग में नौ वर्ष पर 3.20 करोड़ की शराब गटक गए लोग। हजारीबाग में नौ वर्ष के स्वागत और पुराने वर्ष को लेकर उत्साह और उमंग के बीच लोग एक दो नहीं बल्कि तीन करोड़ की शराब पी गए। 2022 में शराब बिक्री का नया रिकॉर्ड बना है। अकेले 31 दिसंबर को 1.6 करोड़ की शराब की बिक्री हुई। वहीं 22 से यह अंठावन लाख रुपए अधिक है। बता दें 2022 में 31 दिसंबर को एक करोड़ छह लाख रुपए की शराब बिक्री हुई थी। पिछले तीन दिनों को बिक्री जोड़ दिया जाए तो यह संख्या 3.20 करोड़ को पार कर जाएगी।
सहायक उत्पाद पदाधिकारी सुनील कुमार चौधरी के अनुसार 29 दिसंबर को छिहत्तर लाख, तीस दिसंबर को तिरासी लाख और 31 को दिसंबर को बिक्री के सारे रिकॉर्ड टूट गए हैं। सऊदी अरब में फंसे 45 श्रमिकों की घर वापसी पर बोले बीजेपी सांसद। हजारीबाग सांसद जयंत सिन्हा ने सऊदी अरब में फंसे 45 प्रवासी श्रमिकों की घर वापसी को ले विदेश मंत्री से आग्रह किया है। श्रमिकों में हजारीबाग के विष्णुगढ़ के 25, गिरिडीह जिले से 16 एवं बोकारो जिले से चार मजदूर शामिल हैं। यह सभी वहां रोजगार की तलाश में गए थे। हजारीबाग के मजदूरों के परिवारों ने जयंत सिन्हा से उन्हें भारत वापस लाने की मदद मांगी है। इस पर तत्काल संज्ञान लेते हुए उन्होंने विदेश मंत्री एस जयशंकर से आग्रह किया है। वे विदेश मंत्री से लगातार संपर्क में हैं। किसानों को आगे बढ़ाना ही सच्ची श्रद्धांजलि, राज्यपाल। शहीद स्मारकों पर पुष्पांजलि अर्पित करने से श्रद्धांजलि पूरी नहीं होगी, बल्कि हमारा प्रयास होना चाहिए कि किस तरह किसानों को आगे बढ़ाएं, उनके आत्मनिर्भर बनना और उनकी आर्थिक स्थिति को मजबूत करना ही हमारी सच्ची श्रद्धांजलि होगी। उक्त बातें राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने खरसावां के गोंडपुर में कृषि मेला सह प्रशिक्षण कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कही। उन्होंने कहा है कि सभी किसान संगठित होकर केंद्र सरकार की योजनाओं का लाभ लेकर आगे बढ़े, तभी उनकी आर्थिक स्थिति मजबूत बन पाएगी। पहले बाढ़ सूखा पड़ता था तो फसल बीमा का लाभ सामूहिक रूप से किसानों को मिलता था, लेकिन अब एक किसान की भी फसल बर्बाद हो गई है तो उन्हें उक्त किसान को लाभ मिलेगा। नए साल में बेहतर की जाएगी झारखंड की स्वास्थ्य सुविधाएँ। नए साल में गोड्डा की स्वास्थ्य सेवाओं को बेहतर होने की उम्मीद है। यहाँ गोड्डा और महगामा अनुमंडल में क्रमशः 50-50 बेड के क्रिटिकल केयर हॉस्पिटल इस साल बनकर तैयार होंगे। इसका काम चालू है, जबकि महगामा के महुआरा मौजा में कोल इंडिया की ओर से 300 बेड का अत्याधुनिक अस्पताल की आधारशिला भी इसी साल रखी जाएगी। राज्य सरकार ने इसके लिए कोल इंडिया से करार किया है। कोल इंडिया की ओर से 300 बेड अस्पताल के लिए राशि भी आवंटित कर दी गई है। वहीं नए साल में सदर अस्पताल की क्षमता 200 बेड की हो जाएगी। वर्तमान में यह 100 बेड का अस्पताल है। गांडे विधानसभा से जेएमएम विधायक ने दिया इस्तीफा, अब सीएम की पत्नी लड़ सकती है चुनाव। गांडे विधानसभा क्षेत्र से झामुमो विधायक सरफराज अहमद ने झारखंड विधानसभा की सदस्यता से इस्तीफा दे दिया है। इस्तीफा देने के पीछे निजी कारणों का हवाला दिया गया है। डॉक्टर सरफराज अहमद के इस्तीफे से राजनीतिक में उथल पुथल हो गई है। इसके साथ ही कयास लगाए जा रहे हैं कि अब गांडे सीट से मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पत्नी kalpna Soren चुनाव लड़ सकती है। हालाँकि अभी इस बारे में कोई स्पष्टीकरण नहीं मिल पाया है। बता दें, सरफराज अहमद के इस्तीफे पर झारखंड मुक्ति मोर्चा का बयान सामने आया है। पार्टी के केंद्रीय महासचिव विनोद पांडे ने कहा है कि इस्तीफे की जानकारी पार्टी को मिली है। हालाँकि इसके पीछे कारण क्या है और सरफराज अहमद ने किन परिस्थितियों में इस्तीफा दिया, इस बारे में बेहतर सरफराज अहमद बता पाएँगे।
जमशेदपुर में भीषण सड़क हादसे में छह की दर्दनाक मौत। नए साल का जश्न मनाने जा रहे आदित्यपुर के युवक की कार बिष्टुपुर सर्किट हाउस क्षेत्र में दुर्घटनाग्रस्त हो गई। इस घटना में छह युवकों की मौके पर ही मौत हो गया तथा दो युवक गंभीर रूप से घायल हो गए। सभी लोग कार में सवार होकर पिकनिक मनाने जा रहे थे। घटना बिष्टुपुर के सर्किट हाउस एरिया स्थित साई मंदिर गोल चक्कर के समीप की है। प्राप्त जानकारी के अनुसार एक इंडिगो कार में आठ युवक मरीन ड्राइव की ओर जा रहे थे। इसी दौरान अनियंत्रित होकर कार की पोल से टक्कर हो गई, जिससे गाड़ी में सवार आठों युवक गंभीर रूप से घायल हो गए। नए साल पर बिहार से पिकनिक मनाने बिरिंदाहा जलप्रपात पहुँचा युवक लापता। Jharkhand के कोडरमा ज़िले के झुमरी तिलैया थाना क्षेत्र अंतर्गत बिरिंदाहा जलप्रपात में पिकनिक मनाने आए एक युवक के लापता होने का मामला प्रकाश में आया है। घटना रविवार देर शाम की बताई जा रही है। युवक का नाम विनीत कुमार बिट्टू बताया जा रहा है। तीन युवक बिहार के समस्तीपुर ज़िले के ताजपुर थाना के ब्रह्मापुर से Jharkhand के कोडरमा में पिकनिक मनाने आए थे। इसी दौरान उन्होंने शराब पी ली। इसके बाद यह हादसा हुआ है। पुलिस से इसकी शिकायत की गई है। पुलिस मामले की जाँच कर रही है। Jharkhand में बारिश के आसार। Jharkhand में 7 जनवरी 2024 तक बारिश के आसार हैं। सुबह में कोहरा या धुंध और फिर मौसम शुष्क रहने की संभावना के बीच राज्य में हल्की बारिश की संभावना जताई गई है। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि 2 जनवरी की सुबह में कोहरा, फिर मौसम साफ़ रहेगा। इसके बाद 3 जनवरी से बारिश की संभावना व्यक्त की गई है। रांची, बोकारो, हजारीबाग, पलामू, गढ़वा समेत अन्य जिलों में हल्की बारिश के आसार हैं। बता दें, राजधानी रांची और इसके आसपास के इलाकों में 7 जनवरी तक आसमान में बादल छाए रहेंगे और हल्की बारिश हो सकती है। Jharkhand में 2 जनवरी की सुबह में हल्के से मध्य दर्जे का कोहरा और बाद में आसमान मुख्यतः साफ़ रहेगा। 2024 में सोलर लाइट से जगमगाएगा गिरिडीह शहर। गिरिडीह को राज्य का पहला सोलर सिटी बनाने की कवायद तेज कर दी गई है। वर्ष 2024 में सोलर लाइट से गिरिडीह शहर जगमगाने लगेगा। इसके लिए पिछले दिनों राज्य सरकार ने प्रथम पुनरीक्षित प्रकालित राशि 106.57 करोड़ रुपए की प्रशासनिक स्वीकृति प्रदान कर दी गई है। सोलर सिटी विकसित करने की ज़िम्मेदारी जेरेडा को दिया गया है। कुल इकतालीस मेगावाट बिजली का उत्पादन सोलर के माध्यम से किया जाएगा। इसमें 17 मेगावाट रूफटॉप से, 18 मेगावाट ग्राउंड माउंटेन से, 2 मेगावाट स्ट्रीट लाइट के माध्यम से और 5 मेगावाट कमर्शियल होगा। 18 मेगावाट ग्राउंड माउंटेन से सौर ऊर्जा उत्पादन के लिए एजेंसी का चयन नहीं किया गया है।
अयोध्या से आया राम मंदिर का अक्षत घर घर वितरण करने का अभियान शुरू। श्री राम जन्मभूमि में भव्य, दिव्य एवं अलौकिक नूतन मंदिर में नूतन भगवान श्री राम लला जी का प्राण प्रतिष्ठा आगामी 22 जनवरी को होने वाली है। इसे लेकर अयोध्या जी से आया पूजित अक्षत को आज चुटिया रांची स्थित प्राचीन श्री राम मंदिर में कार्यकर्ताओं ने पूजन अर्चन कर परिवारों को निमंत्रण देने का पंद्रह दिवसीय अभियान प्रारंभ किया। विश्व हिंदू परिषद के प्रांत मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र साहू ने बताया है कि निमंत्रण देने के कार्यक्रम का शुभारंभ झारखंड के लोकप्रिय कलाकार पद्मश्री मुकुंद नायक को पूजित अक्षत एवं राम जी का चित्र देकर प्रारंभ किया गया है। उन्होंने कहा, प्रांत में लगभग पाँच हजार टोलियां लगभग इकतीस लाख परिवारों तक घर घर पहुंचाने का अभियान प्रारंभ हुआ है। बीजेपी सांसद का दावा, सीएम हेमंत भी देंगे इस्तीफा। झारखंड में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पार्टी के नेता सरफराज अहमद के विधायक पद से इस्तीफा देने के बाद सियासी घमासान शुरू हो गया है। सरफराज अहमद गांडे विधानसभा सीट से विधायक थे। उन्होंने निजी कारणों का हवाला देते हुए विधायक पद से इस्तीफा दिया है। वहीं सचिवालय की तरफ से बताया गया है कि इनका इस्तीफा स्वीकार भी कर लिया गया है। अब सरफराज अहमद के इस्तीफे के बीच बीजेपी ने भी इस मामले पर चुटकी ली है। बीजेपी के लोकसभा सांसद निशिकांत दुबे तंज कसते हुए कहा है कि जल्द ही मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन भी उनके नक्शे कदम पर चलते नजर आएंगे। उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर कहा, झारखंड के गांडे विधायक सरफराज अहमद ने विधानसभा से इस्तीफा दिया, इस्तीफा स्वीकार हो गया। हेमंत सोरेन जी मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देंगे। झारखंड की अगली मुख्यमंत्री उनकी पत्नी kalpna Soren जी होंगी। नया साल सोरेन परिवार के लिए कष्टदायक। झारखंड कांग्रेस लोकसभा चुनाव में पार्टी से नए चेहरे को मिल सकता है मौका। कांग्रेस में पुराने लोगों को इस बार चुनाव में टिकट मिलने की संभावना कम ही है। ऐसे में नए लोगों को संगठन से ही ढूंढकर टिकट दिया जाएगा और उन्हें आजमा कर देखा जाएगा। चुनावी तैयारियों के बीच पार्टी ने इस तरह के संकेत दिए हैं कि पुराने और प्रत्याशियों पर अब और जोर आजमाइश नहीं होगी। नए लोगों को चुनाव में मौका दिया जाएगा और ऐसे लोगों की तलाश संगठन के बीच से ही की जाएगी। इसी बीच मंगलवार को नए प्रदेश प्रभारी गुलाम अहमद मीर दो दिवसीय दौर पर रांची पहुंच रहे हैं। झारखंड में बड़े एक्शन की तैयारी में ईडी। ईडी के रांची एयरपोर्ट रोड स्थित जोनल कार्यालय में 2 जनवरी से गतिविधियां बढ़ने वाली है। इस माह कुछ खास होने वाला है जिसकी तैयारी तेज है। सेंट्रल जेल होटवार में शराब घोटाले में बंद योगेंद्र तिवारी के नाम पर फोन पर एक प्रमुख अखबार के संपादक को धमकी के मामले में ईडी रांची स्थित होटवार जेल के जेलर प्रमोद कुमार से मंगलवार को पूछताछ करेगी। ईडी ने उनसे योगेंद्र तिवारी के सेल का सीसीटीवी फुटेज व जेल के टेलीफोन बूथ का भी सीसीटीवी फुटेज मांगा है। प्रवर्तन निदेशालय के अधिकारी उनसे विभिन्न बिंदुओं पर पूछताछ करेंगे।
Jharkhand से खुलने वाली 300 बसें रद्द। केंद्र सरकार के हिट एंड रन के कानून के विरोध में सोमवार को नए साल पहले दिन निजी बस चालकों ने तीन दिवसीय हड़ताल शुरू की है। इस दौरान निजी बस चालकों ने बसों का परिचालन ठप रखा। इस कारण सोमवार को प्राइवेट बस स्टैंड से राज्य व अंतर्राज्यीय बसों का परिचालन नहीं हुआ। मेदिनीनगर से रांची, लोहरदगा, गुमला, सिमडेगा, चतरा, हजारीबाग, उड़ीसा के बीरमित्रापुर, राउरकेला, छत्तीसगढ़ के रामानुजगंज, बलरामपुर, अंबिकापुर, महेंद्रगढ़, यूपी के बनारस, विंढमगंज, रेणुकूट, बिहार के गया, औरंगाबाद, पटना, डेहरी, सासाराम आदि रूट की 300 से अधिक बसें नहीं चली। इसी कारण इन स्थानों पर जाने वाले यात्रियों को काफ़ी परेशानी हुई है। धन्यवाद।